तेज बुखार संपूर्ण शरीर में घाव से किड्नी और अन्य अव्यवयों को नुकसान पहुचने की वज़े से डॉक्टरों ने उसे 107 दिनों तक वेंटिलेटर पर रखा स्टीवन जॉन्सन सिंड्रोम टॉक्सिक्स एब्री जर्मल नेरो लिसिन यानि तवचा और मुँ में फोड़े होने की विमारी से ग्रस्त पंदरा वर्शी किशोर को मेडिकल के डॉक्टरों ने मौत के मुँ से बाहर निकाला गट्चिरोली जिले के गाउं में रहने वाले पंदरा वर्शी किशोर मिर्गी की बिमारी से ग्रस्त था बच्पण में ही पिता की मौत हो गई एक और छोटा भाई भी है मापर दोनों बच्चों की जिम्मेदारी है वह नीजी काम पर बच्चों का पालन पोशन कर रही है 24 जुलाई को अचानक किशोर की तब्यद बिगड़ गई तेज बुखार होने पर गट्चिरोली के जिलास्पताल में उसे भरती करवाया गया तेज बुखार के कार साथ ही शरीर और शरीर के भीतर फोड़े होने रखे समुचित वच्चा लाल हो गई मेडिकल में रेफर किये जाने के बाद तो अचारोग विभाग में उसे रखा गया तब्यद में सुधार नहीं होने पर 29 जुलाई को मेडिकल के वाड 24 के आईसीउ में उसे भरती किया गया जाज पर पता चला कि उसे ट्विन्स जॉनसन सिंड्रोम हुआ है फोडे होने से सास लेने में भी परिशानी होने लगी फेफडो में सूजन और पानी जमा होने लगा रक्तदाबो कम होने से किड्नी पर भी परिनाम होने लगा आग की रक्तवाहिनी में भी गाठे बनने लगी मेडिसन विभाग के डॉक्टरों की तीम ने किशोर को वेंटिलेटर पर रखा अंटिबायोटिक दवाईयों का कोई असर नहीं हो रहा था इसे क्रिटिकल इल्लेस के कारण मायोपैथी डेवलप हो गई थी बाद में डॉक्टरों ने अनेक मल्टिपल अंटिबायोटिक देने की शुरुबात की किशोर के खानपार्ण पर विशेश धियान दिया गया पूरे 107 दिनों तक वेंटिलेटर पर रखने के बाद 12 नवेंबर को वेंटिलेटर निकाला गया तबियत में सुधार के बाद मंगलवार को से जेनरल वार्ड में शिफ्ट किया गया डॉक्टरों ने बताया कि अब 5-6 दिन बाद उसे चुटी दे दी जाएगी